हाय स्टूडेंट्स, तो आपने देख ही लिया होगा, जैसा कि हम इस वीडियो में आपको याद कराने वाले हैं पोइट्री के जो पोयम है और उनके राइटरों के नाम। तो फर्स्ट है character of a happy life. सभी को पता ही होगा ज़्यादातर कि पहली पोयम का नाम character of a happy life है। आप इनकी स्पेलिंग और नाम को पहले एक बार अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, उसके बाद इस ट्रिक का जो है इस्तेमाल कीजिएगा। और ये लिखी है जो राइटर है, इसकी जो poet है सर हेनरी वोटन, ठीक है, सर हेनरी वोटन। अब हम यहाँ पर इसमें अपनी ट्रिक क्या लगाएंगे, एक याद करने के लिए आसान तरीका। आपको इसमें दिख रहा होगा हेनरी, ठीक है, तो हेनरी को जो है आप एक मिनट के लिए चाहिए, एक मिनट के लिए जो सोच लीजिए हनी, ठीक है, जो शहद होता है, और वोटन, ठीक है, तो आप देखेंगे कि हनी इतना मिला, वोटन मतलब टनों में, टनों के हिसाब से हनी जो था इतना मिला कि उनकी लाइफ जो थी हैप्पी हो गई, खुश हो गई, हैप्पी लाइफ। कि हनी शहद जो है इतना मिला टनों के हिसाब से, वोटन से हम यहाँ से टन निकालेंगे कि इतना मिला कि उनकी लाइफ जो थी हैप्पी हो गई। इस तरीके से आप याद रखेंगे तो आपको ज़रूर याद रहेगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं अगली पर, द ट्रू ब्यूटी, ठीक है, आप इसकी स्पेलिंग और पूरा नाम अच्छे तरीके से पहले याद करें। उसके बाद जो poet का नाम है वो है थॉमस क्रेव, ठीक है, C A R E W. आप नाम ज़रूर याद करें क्योंकि नंबर आपको नाम पर ही मिलने वाले हैं। हम सिर्फ आपको याद करने का एक तरीका बता सकते हैं। तो ये लिखी है थॉमस च्यू ने। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा देखना होगा कि च्यू, तो यहाँ से वॉइस आ रही है थोड़ी सी क्रो की, ठीक है, कोआ जो होता है हमारा, ठीक है, क्रो की, और द ट्रू ब्यूटी, और कोआ ये सोच रहा है कि मैं भी एक सुंदर होता, द ट्रू ब्यूटी, ठीक है। इस हिसाब से आप याद करने की कोशिश करेंगे कि मैं भी सुंदर होता। तो थॉमस च्यू है जो लिखी है, वो लिखी है द ट्रू ब्यूटी, ठीक है। द ट्रू ब्यूटी से हुआ थॉमस च्यू, यानी एक कोआ जो कि एक अपने सुंदरपन की आशा कर रहा है। तो द ट्रू ब्यूटी लिखी है थॉमस च्यू ने। थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करें और हो सके तो एक पेपर पर नोट कर कर इसको अपने साथ लेकर घूमें हर टाइम, जब भी आप फ्री हो उसको ज़रूर याद करने की कोशिश करें। और नंबर थ्री पर है ऑन हिज ब्लाइंडनेस, और ये लिखी है जॉन मिल्टन ने। किसने? John Milton, M I L T O N. तो आप याद रखने के लिए सिर्फ आप इतना ध्यान रखें कि जो जॉन मिल्टन थे उनको नहीं दिखता था और वो अंधे थे, ठीक है। और जॉन मिल्टन जो थे वो अंधे थे। इसी तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। आपको सीधा सीधा दिख रहा होगा ऑन हिज ब्लाइंडनेस, तो जो जॉन मिल्टन थे वो अंधे थे।
ठीक है, चाहे आप जॉन मिल्टन अंधा करके एक तरीके से याद कर सकते हैं जल्दी के लिए, लेकिन माइंड नहीं करना है, सिर्फ याद करना है। और नंबर फोर पर आती है आपकी from an elegy written in a country churchyard. तो और इसके जो poet हैं वो है थॉमस ग्रे। ठीक है, तो आपको याद कैसे करना होगा इसमें, क्योंकि सबसे जो बड़ा नाम है इसी पोएम का है, तो इसमें से आप निकालेंगे केवल चर्चार्ड। ठीक है, और आपको ये ध्यान में रखना कि थॉमस च्यू है एक, ठीक है, एक है थॉमस च्यू और एक है थॉमस ग्रे। तो आपको दोनों में डिफरेंस रखना होगा, वो कोवे वाले हैं और ये चर्चार्ड वाले हैं। तो आपको इसको याद करना होगा Thomas Gray churchyard, Thomas Gray churchyard. इस तरीके से आप इसको अगर गाने की जगह भी रिपीट करेंगे एक दिन दो दिन तो आप हंड्रेड परसेंट नहीं भूल पाएंगे। क्या? Thomas Gray churchyard, Thomas Gray churchyard. ठीक है, इस तरीके से आप इसको याद करेंगे। और नंबर फाइव पर आती है ए लेमेंट, ए लेमेंट, और वो लिखी है पीबी शैली ने। पीबी शैली ने ये लिखी है। बाकी की पांच अगली वीडियो में मिलेंगी क्योंकि एक साथ आप याद नहीं कर पाएंगे। तो आप इसको याद रखने के लिए बहुत ही छोटा सा इस पोएम का नाम है और राइटर का नाम भी शॉर्ट में लिखा गया है, पी और बी, उसके बाद है शैली। तो लेमेंट आपको पता ही होगा, नींबू होता है, नींबू को पता ही होगा आपको। तो ये एक कंपनी का नाम है पीबी शैली। नींबू की भी एक कंपनी खुल गई है और इसका नाम है पीबी शैली। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। उम्मीद है, आशा है कि आपको थोड़ी सी हेल्प मिली हो, और अगर नहीं भी मिल भी हो तो आप डायरेक्ट ही रट्टा मारकर इसको याद कर सकते हैं, क्योंकि सबसे मजबूत चीज़ हमारी रट्टा ही है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।